हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
जोधपुर में कहीं कम तो कहीं ज्यादा बारिश। सूर्यनगरी में मौसम ने एक बार फिर ली अंगड़ाई। पश्चिमी विक्षोभ के असर से बने परिसंचार तंत्र में मारवाड़ में आंधी बारिश का दौर जारी है। यहाँ आज एक बार फिर बादल बरसे। कुछ स्थानों पर तेज बारिश हुई तो कहीं पर मात्र बूंदाबांदी से ही संतोष करना पड़ा। इसके बाद दिन भर आसमां पर बादलों का जमघट लगा रहा। जोधपुर शहर में 2 दिन पूर्व हुई झमाझम बारिश का पानी अभी पूरी तरह से सूखा भी नहीं कि आज एक बार फिर बादल बरस पड़े। हालांकि बारिश का ये दौर कुछ हिस्सों में चला, अन्य हिस्सों में घने बादल छाए रहे। सुबह 10 बजे तक धूप खिली हुई थी, लेकिन उसके बाद एकाएक काली घटाओं ने आसमां को घेरा और कहीं-कहीं पर मेघ गरजने के साथ बौछारें गिरी। शहर के बीजेएस कॉलोनी, महामंदिर, सोजत गेट एवं पावटा सर्कल के आसपास हुई बारिश से मौसम खुशनुमा हो गया। मौसम विभाग का कहना है कि दक्षिण पूर्वी राजस्थान पर भी एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। इसके प्रभाव से विकसित हुए चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र हरियाणा और आसपास के भागों पर है। इस कारण क्षेत्र में बादलों का आवागमन बढ़ गया है और कुछ स्थान पर बारिश हो रही है। रविवार को जोधपुर शहर में बारिश नहीं हुई, लेकिन सीमावर्ती बाड़मेर, जैसलमेर व पाली सहित जोधपुर जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में कई स्थानों पर जोरदार बारिश दर्ज की गई। बाड़मेर व पाली के कुछ स्थानों पर बारिश के साथ ओले भी गिरे। आज सुबह जोधपुर शहर में मौसम साफ था, लेकिन दोपहर तक आसमान में काली घटाओं ने डेरा जमाना शुरू कर दिया। आंधी और बारिश के कारण शहर के तापमान में भी कमी आई है। अब संभाग में ज्यादातर स्थानों पर पारा 40 डिग्री से कम हो गया है। जोधपुर शहर में तापमान आज 33 डिग्री बने रहने से गर्मी से काफी हद तक निजात मिल गई। शहर और उसके आसपास के ग्रामीण क्षेत्र में बादलों के छाने से मौसम खुशनुमा बना रहा। Jagruk TV के लिए जोधपुर से मुकेश शीमर की रिपोर्ट।